साहब आपके जो, हाँ,
देखिए देखिए सुचरिता, देखिए,
नहीं, समाजवादी पार्टी चिढ़ती क्यों है तिलक से?
चलिए आप उन्हीं से बुलवाइए, मैं नहीं बोल पाऊंगा।
अब
नहीं, तिलक
आप
अजीज खान साहब अब आप नाराज मत हो जाइए, नाराज मत हो जाइए।
प्रतीक उनसे क्यों चिढ़ती है?
वैसे ही एक बयान को लेकर आपके नेता और पार्टी को घेरा जा रहा है, मठाधीश वाला बयान आप जानते हैं, उस पर अभी तक रिएक्शंस आ रहे हैं, अभी तक रिएक्शंस आ रहे हैं।
आप बताइए,
मैं उस पर नहीं जा रही हूं, लेकिन इस तरह के बयानों का
मठाधीश और माफिया में फर्क नहीं नजर आया इन्हें।
ये अभी समझ में आ रहा है कि ये लाइन लिख के किसने दी।
मतलब नहीं है।
देखिए यहाँ पर हो हल्ला हो रहा है, लाउड स्पीकर पर कुछ बोल दो तो हो हल्ला नहीं है, जाकिर नायक हो हल्ला नहीं है, पर यहाँ पर एक पंडित जी बैठे हैं, अपना पक्ष रख रहे हैं, बता रहे हैं जो फैक्चुअल सिचुएशन है, तो ये हो हल्ला है। मठाधीश माफिया है, ये गलत तरीका है। हम हिंदू समाज को इस प्रकार से फोबिया का शिकार नहीं कर सकते। ये बांग्लादेश थोड़ी है भाई, ये भारत है। ये जो डिबेट जिहाद शुरू हो गया ना कि मैं डिबेट पैनलिस्ट को तिलक लगा के आया है तो मैं उसको टारगेट करूंगा, ये बहुत गलत प्रवृत्ति है।
अच्छा, अब आप एक और नया नाम दे दीजिए ऐसे, अब एक और डिबेट आप ही शुरू कर देंगे यहाँ शहजाद जी, आप एक और डिबेट शुरू कर देंगे यहाँ पर।
मुमताज जी भी चिल्लाए, उन पे तो नहीं बोला। मुमताज जी भी चिल्लाए, उन पे नहीं बोला।
असद साहब की, असदुद्दीन ओवैसी की तस्वीरें दिखाइए जरा
मैं भी चिल्लाया, मुझ पे नहीं बोला, केवल एक मिश्रा जी पे बोले।
कोई नहीं चिल्लाया, कोई नहीं चिल्लाया।
जरा, और दानिश साहब के पास जाऊंगी मैं। असदुद्दीन ओवैसी की तस्वीरें स्क्रीन पर रखिए, क्योंकि वो QR code लेकर बाकायदा खड़े हुए हैं और देखिए बोल रहे हैं वोट करिए आप, आपको भेजना है। ये आपके नेता के बयान है दानिश साहब, वो कह रहे हैं कि अगर ये QR code scan नहीं किया तो देख लीजिए बर्बादी आएगी इस देश में, और फिर अगर बर्बादी आई तो हम बर्बाद कर देंगे। ये वाले बयान आ रहे हैं ओवैसी साहब के। अब ये देखिए तस्वीरें भी आ रही हैं उनकी, वो QR code के सामने खड़े हुए हैं। अब लोगों को क्या लगता है, जब एक तरह की मुहिम शुरू हो जाती है तो दूसरे लोगों को लगता है हमें भी मुहिम शुरू करनी है, वहां भी रिवर्स मुहिम शुरू हो गई है देश में। दानिश साहब,
देखिए सुचारिता, मेरी गुजारिश है आपसे कि मैं किसी के बीच में नहीं बोला और 23 मिनट तक मुसलसल सुन रहा हूं। मेरी बात बहुत अच्छे से आ जाए, कोई भी बीच में इंटरप्ट ना करे, किसी को परेशानी हो तो मेरी बात खत्म हो जाने के बात करे। सबसे पहले मैं शुरुआत करता हूं जैन साहब ने जो बात कही। जैन साहब या तो मुझे लगता है कि कानून के अज्ञानी हैं, पूरे ज्ञानी नहीं है, या तो फिर वो झूठ और फरेब फैला रहे हैं।
हाँ,
मैं आपको बता दूं, इस देश में हिंदू एंडोमेंट एक्ट भी है कर्नाटका के अंदर में, जिसके अंदर में स्पेशल पावर्स और वक्फ से भी ज्यादा पावर्स है, जिसके अंदर में इंक्रोचमेंट के पावर्स हिंदू एंडोमेंट एक्ट के मुताबिक मिले हुए हैं। और वक्फ की अगर बात की जाए तो वक्फ के पास इंक्रोचमेंट के पावर्स नहीं है, ये डिफरेंसेस है।
कौन से सेक्शन में?
इसलिए पूरे देश को जैन साहब जो गुमराह कर रहे हैं, मैं पूरे देश को ये बताना चाहता हूं कि ये जो जैन साहब हैं ये बिल्कुल झूठी और फरेबी बात कर रहे हैं। अगर आपको रिसर्च करना है तो हिंदू एंडोमेंट एक्ट जो है आप गूगल डालेंगे तो सारी चीजें निकल के आ जाएंगी।
अरे
तो ये देश में फरेब फैलाने का काम सबसे पहले तो जो अधिवक्ता है इनको नहीं करना चाहिए, जो देश में अराजकता का वातावरण बनाने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरे नंबर पे बात हम कह रहे हैं कि भाई बात आई है QR code की।
हम्म
QR code जो है वो हमने हमारी बात रखी है। ये सारी लड़ाई जो है जमहूरी तौर पे सरकार की, केंद्र सरकार की और मुसलमानों के बीच में है। अब इसमें संघ परिवार कूदता है, उसके बाद विष्णु शंकर जैन जैसे लोग कूदते हैं और तमाम लोग कूदते हैं।
हम्म
अरे उनका तो पक्ष बनता ही नहीं है, उनका ओनस ही नहीं बनता। ये जो पूरा मामला है इसका प्रपोजल केंद्र सरकार लेके आई है। ये हिंदुओं से छीन के या हिंदुओं को देने का तो बात ही नहीं है। ये बात मुसलमानों की और सरकार की थी। बीच में ये कूद के ये एस्टैब्लिश करना चाहते हैं कि देश में विभाजन की राजनीति इसी तरह से चलेगी।
हम्म
तो मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने कहा है कि ये लड़ाई,
अब दानिश साहब, आपने झूठ का आरोप लगा दिया, वो जवाब देंगे फिर। हाँ, आप कह रहे हैं वो झूठ फैला रहे हैं। मैंने एक सिंपल सा सवाल पूछा था अजीज खान साहब से भी, मैं उस
सुचरिता जी, सुचरिता जी
बिल्कुल
सवाल को एक बार बोलकर फिर विष्णु जी आपके पास जवाब के लिए आ रही हूं। मेरा सिर्फ यह मानना है कि जब इतनी जमीन वक्फ बोर्ड के पास है, उसे मैनेज करने वाले कितने लोग हैं सर?
पूछ लीजिए ना उनसे।
उसे मैनेज करने वाले कितने लोग हैं? हम रेलवे सेना की बात करते हैं, उसे मैनेज करने के लिए तो लाखों कर्मचारी हैं।
ओके ओके ओके, मैं जवाब दूं।
यहाँ वक्फ बोर्ड को मैनेज करने के लिए कितने हैं? चुनिंदा कुछ सैकड़ों लोग, और वो मैनेज कर रहे हैं।
नहीं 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 नहीं, मैं जवाब दूं सुचारिता, मैं जवाब दूं।
इतने लाख, इतने मुसलमान हैं, गरीब मुसलमान हैं, उनको बांट दीजिए जमीन। आम आदमी तो यही पूछेगा, आम मुसलमान को यह पता भी नहीं है कि ये वक्फ को, सर मैं एक बात, एक मिनट मुमताज जी, आम मुसलमान को वक्फ बिल के बारे में जानकारी भी नहीं थी और ये उनको ये भी नहीं पता है कि वक्फ से लेकर ये जो पूरा विवाद है, ये वक्फ ने कब इतनी जमीन का मालिक वक्फ बन गया उन्हें पता भी नहीं है।
अरे कब्रिस्तान तो सबकी होती है।
वो भी ये देख रहे हैं कि वक्फ इतनी बड़ी जमीन का मालिक है देश में, लेकिन हमें पता नहीं था, हमारे लिए क्या किया। ये सवाल तो पूछ रहे हैं। विष्णु जी जवाब दे दीजिए उनका, दानिश जी का। आ रही हूँ, आ रही हूँ
देखिए, मैं ये बताना चाहता हूँ, ये वीडियो यहाँ पे प्ले नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ दिखा रहा हूँ।
जी,
ये जज साहब हैं हमारे मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के आलूवालिया साहब,
अल्लू वाले
बिल्कुल
इन्होंने तो मेरी लीगल नॉलेज पे बहुत बड़ा डाउट क्रिएट कर दिया। जब ये माननीय जज साहब कह रहे थे कि ये कैसे वक्फ हो सकती है, आप किसी को भी वक्फ डिक्लेयर कर देंगे, तो क्या आपने उनकी नॉलेज पे सवाल किया था?
एक जज है।
आज यहाँ पे दानिश भाई कुछ भी बात कह सकते हैं कि हम झूठ फैला रहे हैं। दानिश भाई के पास कोई पॉइंट ही नहीं है, कोई तर्क ही नहीं बताने के लिए। सुचरिता जी, मैं एक बात पूछना चाहता हूँ, इन्होंने देखिए
जी।
अरे मैंने कहा तो सही, हिंदू एंडोमेंट एक्ट
एक बात होती है तर्क और एक होता है कुतर्क।
अब देखिए बीच में
कर्नाटक का, आप देखिए
इन्होंने क्या जवाब
कौन बोल रहा है,
ना विष्णु भाई।
दिया? हिंदू एंडोमेंट, एक देखिए मैं आपके बीच में नहीं बोला, अब देखिए मैं आपके बीच में नहीं, आपने तो अपनी
अब बीच में कौन बोल रहा है? अभी किसी ने कहा कि मेरे बीच में कोई ना बोले
मैंने उनको सिर्फ पॉइंट याद
शुरुआत में बहुत बड़ा भाषण दे दिया, मेरे
और फिर बीच में कौन
दिलाया, मैं
बीच में कोई ना बोले।
बोलना शुरू हुआ?
कुछ इंटरप्ट नहीं कर रहा हूं।
नहीं नहीं, मेरे को जवाब देने दीजिए ना।
बोलिए बोलिए विष्णु जी, आप बोलिए। हाँ विष्णु जी, आपसे नहीं कह रही हूं मैं, दानिश साहब से कह रही हूं।
आपने पूछा है ना मैं झूठ फैला रहा हूं, तो बात तो सुनने दीजिए। आपने क्या झूठ फैलाया है? देखिए हिंदू
हाँ बोलिए बोलिए, आप बोलिए।
नहीं नहीं, मैं भी दानिश जी को ही कह रहा हूं।
हाँ बोलिए।
मैं ये कह रहा हूं सुचरिता जी, ये बताइए कर्नाटका एक्ट 1997 में क्या लिखा है? इन्होंने पढ़ा भी नहीं होगा। वो 35,000 मंदिर एक्वायर कर रहा है, स्टेट गवर्नमेंट 35,000 मंदिर एक्वायर कर रही है, और हमारे मंदिर उनके एक्विजिशन में पुजारी कैसे नियुक्त होगा,
सोचिए।
सुचारिता, इतना सारा झूठ, इतना सारा झूठ, इतना सारा झूठ।
मंदिर के फंड कैसे जाएंगे, ये डिसाइड किया जा रहा है। और वो, अरे भैया एक मिनट, आप ऐसे बीच में कैसे इंटरप्ट कर सकते हैं? अब आप उस एक्ट को कह रहे हैं कि ये हिंदुओं को पावर देता है। मेरा तो दिमाग नहीं समझ में आ रहा है कि कहां से कानून पढ़ के आए हैं, भगवान जाने इनको। और कहा कि हिंदुओं को पावर दी जाती है उस एक्ट के तहत इंक्रोचमेंट हटाने की।
अरे जाके आप पढ़िए पहले कानून और देश को गुमराह मत करिए।
बताएं कौन सा सेक्शन है, कौन सा सेक्शन है हिंदू एंडोमेंट एक्ट कर्नाटका में जो हिंदुओं को पावर देता है इंक्रोचमेंट हटाने की?
और हिंदू एंडोमेंट एक्ट, मैं तो आपके दर्शकों से, सुनिए, मेरी आपके दर्शकों से गुजारिश है कि विष्णु जैन जी जो कह रहे हैं वो और दानिश कुरैशी जो कह रहा है वो, इन
सुचरिता जी नहीं बता पाएंगे, ये सारी बात शोर शराबे में यहीं दब के रह जाएगी, क्योंकि
देखिए,
दोनों चीजों को
झूठ आपके
मैं इस बात की
जाके आप
चैनल पे ये बोलते जा
पक्षधर
वक्फ का जो
रहे हैं।
हूं,
एक्ट है वो भी पढ़िए
पॉइंट नंबर 2,
मैं इस बात की पक्षधर हूं कि अपनी अपनी बात एक एक करके कहें।
और हिंदू एंडोमेंट एक्ट जो है वो भी जाके पढ़िए।
नहीं दानिश
ये दोनों एक्ट आप पढ़िए
अरे भैया
जी, this is very bad.
और आप देखेंगे कि हिंदू एंडोमेंट एक्ट में एनक्रोचमेंट के
Danish ji, आपने शुरू में मोनोलॉग इसी बात से शुरू
देखिए मिर्ची लग गई,
पावर्स हैं, जो वक्फ एक्ट में
किया कि मैं
मिर्ची
नहीं है।
बोलूंगा, कोई नहीं बोलेगा, बात आराम
लग गई।
नहीं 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 नहीं, सुचारिता सुनिए, देखिए उन्होंने कह लिया, सुनिए सुनिए, नहीं उन्होंने बोल लिया, अब मेरी बारी, अब सुन तो
से जानी चाहिए, फिर आप दूसरे को बोलने नहीं देते हैं। This is not right. नहीं, उन्होंने बोला नहीं है, आपके तो
सुचरिता
लीजिए, अब मेरी बारी है।
बोलने का खत्म
जी,
मैंने तो ये
करने का इंतजार किया उन्होंने
बाकी नहीं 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 नहीं,
कहा कि आप
सारे जमीनें कब्जा करने
ये देख
मैंने कहा खत्म।
जो है,
लीजिए,
का
जो भी
यहां
डिबेट कब्जा करने का
व्यूअर्स
पर अब
प्रयास कर रहे हैं।
हैं, जो भी दर्शक हैं
वो कह रहे कब्जा
सुचरिता जी
R
कर रहे हैं आप
मैं
Bharat
किसी तरह से।
जैसे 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 यहाँ
इनसे,
के, वो जाके हिंदू एंडोमेंट एक्ट भी पढ़ ले, जिसमें एनक्रोचमेंट के पावर दानिश कुरैशी कह रहा है वो है या नहीं है, और दूसरी तरफ वक्फ एक्ट भी पढ़ ले, उसमें एनक्रोचमेंट के पावर
डिबेट कब्जा करने का प्रयास किया जा रहा है सुचरिता जी, इसी प्रकार इस देश की जमीनों कब्जा करने का प्रयास किया जा रहा है। ये यहाँ डिबेट कब्जा करने का प्रयास है, ये भी एक प्रकार का
सुचरिता जी
ट्राइब्यूनल के पास
जिहाद है,
देखिए
ठीक है,
ये डिबेट जिहाद है जिसको लोग करने का प्रयास
है या नहीं है, ये भी तय कर लीजिए,
हर
कर
आपको समझ में आ
चीज को
रहे हैं और
जाएगा।
जिहाद
इसलिए मैं कह
ऐसे ही जमीनें
बना दो,
रहा हूं कि
एक मिनट,
कब्जा करते हैं।
विष्णु शंकर जैन झूठ बोल रहे हैं,
हर चीज को जिहाद बना दो, और आप लोग तो
विष्णु जी और अतीकुर रहमान साहब को ले लीजिए स्क्रीन पर।
झूठ बोल
विष्णु जी
जानते ही नहीं हो कुछ।
रहे हैं।
और अतीकुर रहमान साहब, एक
उनके अगर
आप तो इतने
मिनट,
सच्चाई होती
भोले मासूम
विष्णु जी कंप्लीट करेंगे।
तो वो सामने आके बोलते
भाई देखो यहाँ ना, ये देखो बैठे
नहीं, इतने
विष्णु जी एक मिनट,
हुए हैं
हिंदू।
मासूम।
विष्णु जी और अतीकुर रहमान साहब एक मिनट, विष्णु जी बोलिए, कंप्लीट कर लीजिए
शहजाद पूनावाला।
एक एक करके बोलिए, एक एक करके बोलिए।
पहले।
देखिए सुचरिता जी, आज तर्क और कुतर्क में क्या डिफरेंस होता है मैंने आपके सामने बता दिया। ये कर्नाटका एक्ट का एक भी सेक्शन नहीं बता पाए। अगर जानकार है तो बताए कर्नाटका एक्ट का कौन सा सेक्शन है जो हिंदुओं को पावर देता है एनक्रोचमेंट हटाने की, बताए, चैलेंज कर रहा हूं। Point number 1। Point number 2, Sucharita ji मुझे बताइए, आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट ने आज नहीं 2008 में जजमेंट दिया है, डिफेंस और रेलवे के बाद तीसरे नंबर पे सबसे हाईएस्ट जमीन है तो वक्फ बोर्ड की है। ये मेरे आंकड़े नहीं है, आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के आंकड़े, उसको आप झुटला देंगे क्या? और उसके बाद सुचरिता जी मुझे आप ये बताइए, मैंने इनके सामने सारे संवैधानिक प्रोविजन और वक्फ एक्ट के जितने प्रोविजन है वो बताए हैं, उसका कोई जवाब है क्या? सेक्शन 40 का जवाब है क्या? सेक्शन 8 का जवाब है क्या? सेक्शन 55 का जवाब है क्या?
मैं अतीकुर रहमान साहब के पास जा रही हूं सर, उसके बाद।
वक्फ ट्राइब्यूनल स्पेशल कोर्ट बनेगी सुचरिता जी।